प्रादेशिक समाचार एकांश भोपाल से प्रस्तुत है Sidhi zile ki chitthi। आलेख सचीन्द्र मिश्र, वाचक स्वर संयुक्ता बैनर्जी। सीधी जिले में चुनावी बिगुल बज चुका है। जिले के चार विधानसभा क्षेत्रों चुरहट, सीधी, सिहावल और धौहनी विधानसभा के लिए अधिसूचना 21 अक्टूबर को जारी की जाएगी। इसी दिन से नामांकन पत्र दाखिल किए जाएँगे। नामांकन पत्र दाखिल करने की आखिरी तारीख 30 अक्टूबर है। दाखिल नामांकन पत्रों की जाँच इकतीस अक्टूबर को की जाएगी। उम्मीदवार दो नवंबर तक नाम वापस ले सकते हैं। सभी विधानसभा क्षेत्रों में निर्धारित मतदान केन्द्रों में सत्रह नवंबर को मतदान होगा। सभी विधानसभा क्षेत्रों की मतगणना जिला मुख्यालय सीधी में तीन दिसंबर को होगी। सीधी जिले के जिला निर्वाचन अधिकारी और कलेक्टर साकेत मालवीय ने बताया कि सभी मतदान केन्द्रों में पानी, छाया और शौचालय आदि की व्यवस्था कर दी गई है। दिव्यांग मतदाता और 80 साल से अधिक आयु के मतदाता डाक मतपत्र के माध्यम से घर से भी मतदान कर सकते हैं। कलेक्टर ने बताया कि मतदाता सूची में नाम जोड़ने की कार्यवाही 20 अक्टूबर तक जारी रहेगी। सीधी जिले में मतदाताओं की कुल संख्या दस लाख छब्बीस हजार एक सौ बयालीस है। इसमें पांच लाख बत्तीस हजार दो सौ नवासी पुरुष, चार लाख तिरानवे हजार आठ सौ इकतालीस महिला मतदाता और बारह अन्य मतदाता हैं। चारों विधानसभा क्षेत्रों में कुल एक हजार दो सौ सात मतदान केन्द्र बनाए गए हैं। कलेक्टर ने बताया कि विशेष संक्षिप्त पुनरीक्षण गतिविधियों के कारण जिले के जेंडर रेशियो और ईपी रेशियो में सुधार हुआ है। जेंडर रेशियो नौ सौ पंद्रह दशमलव दो तीन से बढ़कर नौ सौ सत्ताईस दशमलव सात सात हो गया है। सीधी जिले में मतदाता जागरूकता गतिविधियों का सतत रूप से आयोजन किया जा रहा है। स्वीप आइकॉन की नियुक्ति की गई है। साथ ही पीडब्ल्यूडी, महिला, युवाओं के लिए भी नोडल स्वीप की नियुक्ति की गई है। युवाओं को मतदान के प्रति जागरूक करने के लिए कॉलेज एम्बेसडर और कॉलेज नोडल स्वीप की नियुक्ति की गई और बैठक भी की गई। सीधी जिले में राज्य स्तरीय खेल प्रतियोगिता में युवाओं के मध्य मतदाता जागरूकता गतिविधियाँ की गई। विद्यालयों और महाविद्यालयों में स्वीप की गतिविधियाँ की गई। प्रवासी मतदाताओं को मतदान करने के लिए स्वीप गतिविधियाँ की गई। महिला एवं बाल विकास विभाग के अंतर्गत मंगल दिवस के दिन गर्भवती धात्री माताओं और महिलाओं के मध्य स्वीप गतिविधियाँ की गईं। सीधी जिले में कलेक्टर ने बिना नंबर प्लेट, तीन सवारी, चार पहिया वाहन में बिना सीट बेल्ट और लाल, नीली, पीली बत्ती और सायरन या हूटर का उपयोग करने वाले वाहन चालकों के विरुद्ध भी सख्त वैधानिक कार्रवाई करने के निर्देश दिए हैं। सीधी जिले में अपर कलेक्टर और उप जिला निर्वाचन अधिकारी राजेश शाही ने सभी मुद्रक और प्रेस संचालकों को आदेश दिया है कि आगामी विधानसभा निर्वाचन 2023 के दौरान पैम्पलेट, पोस्टरों आदि के मुद्रण और प्रकाशन की कार्रवाई के दौरान सभी नियमों का सख्ती से पालन किया जाए। इसके अलावा मुद्रित की जाने वाली सामग्री में मुद्रक का नाम, मुद्रित प्रतियों की संख्या का उल्लेख भी अनिवार्य रूप से करें। सीधी जिले में अंतर्राष्ट्रीय वृद्ध जन दिवस के अवसर पर बीते दिनों सभी मतदान केन्द्रों में कार्यक्रमों का आयोजन कर 80 वर्ष और अधिक आयु के वरिष्ठ मतदाताओं को शॉल और श्रीफल देकर सम्मानित किया गया।
Sidhi zile के शासकीय हाई और हायर सेकेंडरी स्कूलों में अध्ययनरत विद्यार्थियों में विज्ञान के प्रति रुचि जागृत करने, उनमें वैज्ञानिक दृष्टिकोण विकसित करने और विभिन्न चमत्कारिक घटनाओं के पीछे निहित विज्ञान के बारे में जागरूक करने के उद्देश्य से कार्यक्रम का आयोजन किया गया। इसके तहत सभी विद्यालयों में जादू नहीं विज्ञान कार्यक्रम संचालित किया गया। जिला स्तरीय कार्यक्रम शासकीय उच्चतर माध्यमिक विद्यालय क्रमांक दो में आयोजित किया गया। सीधी जिले में नवरात्रि उत्सव की धूम है। जिले भर में जगह जगह दुर्गा पंडाल सजे हुए हैं। चुनाव आचार संहिता के मद्देनजर प्रशासन मुस्तैद है। जिले में शांति समिति की बैठक का भी आयोजन किया गया। कलेक्टर ने कहा कि धार्मिक और सामाजिक कार्यक्रमों में किसी भी प्रकार की राजनैतिक गतिविधियों का आयोजन नहीं किया जाए। कोई भी व्यक्ति राजनैतिक चिन्हों का प्रदर्शन करते हुए ऐसे आयोजनों में सम्मिलित नहीं हो और न ही उनसे जुड़े हुए बैनर, पोस्टर आदि प्रचार सामग्रियों का प्रदर्शन किया जाए। अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक अरविंद श्रीवास्तव ने कहा कि पुलिस द्वारा सतत रूप से चौकसी रखी जाएगी और कानून व्यवस्था की स्थिति निर्मित करने वाले असामाजिक तत्वों के विरुद्ध कठोर वैधानिक कार्रवाई की जाएगी। Sidhi zile ki chitthi समाप्त हुई।